हेलो गाइस आज के इस वीडियो में हम हमारे वेब स्क्रापिंग के जो टास्क 10 है उसके solution के बारे में discuss करेंगे तो सबसे पहले मैं टास्क पर देता हूँ कि हमें इस टास्क में करना क्या है अब हमने सारी 250s movies की list दो scrap कर ली है इस टास्क में हमने कुछ और analysis करना है ठीक है तो अभी तक हमने directors और language का analysis अलग-अलग से किया था तो हमारे पास ये data था कि हर director की total कितनी movies है और languages के हिसाब से भी movies की frequency थी अब हम इन दोनों को combine करना है ठीक है अब हमने ये समझना है कि कौन से director कौन-कौन सी languages की movies बनाता है ऐसे कौन सी director है जो एक से ज्यादा languages में movies डारेक्ट करता है ठीक है तो basically हमें यहाँ पर करना है कि यह देखना है कि जैसे यहाँ पर अगर कोई director है जैसे अगर आप यहाँ पर देखो कि एक रिशिकेश मुखर जी नाम का जो डारेक्टर है तो हम यहाँ पर इस task में यह करेंगे कि रिशिकेश मुखर जी ने कितनी हिंदी फिल्म बनाई है या फिर कितनी इंग्लिश फिल्म बनाई है या फिर कितनी तम्मेल तेलगू जितनी भी उसने languages में movies बनाई है उन movies का हम count करेंगे ठीक है तो इसके लिए आपको एक function लिखोगे जिसका नाम होगा analyze language and directors नाम का हम एक नया function लिखेंगे यह function एक parameter लेगा उस parameter का नाम है movies list इस parameter में वो list होगी जो get movie list detail वाला function रिटन करता है मतलब वो list कुछ ऐसी दिखेगी ठीक है अगर आपको पता होगा तो जो हमारा task fire get movies list details वाला उसका output कुछ इस तरीके से दिखता है ठीक है जो सरल पे दिया हुआ है ठीक है तो यह ध्यान रखना कि अपने यह analysis सारी 250 movies के list पे रन करना है आपके function का written value एक dictionary होगा एक dictionary कुछ ऐसा दिखेगा इस तरीके से बनानी है जैसे एक डारेक्टर का नाम है और उसकी वैल्यू में और एक dictionary है और उस डारेक्टर ने कितनी movies कितनी languages की movies बनाई है उन languages की की है और उसका count है कि हिंदी की कितनी दो या फिर बंगाली की एक ऐसे तो ऐसी हमें हर डारेक्टर के लिए बनाना है क्यूंकि हर movies में डारेक्टर और लाइंग्विजेस दोनों लिस्ट है और एक स्ट्रिंग नहीं है तो उस movie के counting दोनों languages में भी होगी और दोनों directors में भी होगी तो यही उनको कहना है कि अगर रिशिकेश मुखर जी ने अगर हिंदी में भी पहले movie अगर आनन्द है उसमें हिंदी movie में काम किया है ठीक है तो अगर फिर अगर कोई दूसरी movie आती है अगर उसमें भी अगर इसने हिंदी movie मतलब बनाई है तो उसका भी count या पर बढ़ जाएगा हिंट में इन्होंने दिया कि nested loops का यूज करना है ठीक है अभी हम code देखते है और समझते है कि हमें code कैसे लिखना है ठीक है तो पहले तो इस task में हमें तीन functions की जरूरत होगी पहला scrape top list जो हमारा first task का था दूसरा scrape movie details जो हमारा four task का function है और और एक function है जो get movies list detail इन तीन functions का use करके हम एक नया function बनाएंगे analyze language and director नाम का ठीक है तो आपको पता है कि get movie list detail output में एक list देता है जिसके अंदर हर movie की depth में detail है ठीक है तो मैंने उसका जो output है as a argument जो list हा रही है as a parameter यहापे पास किया है कि analyze language and directors में movie list जो यहाँ से list आएगी get movie list detail की ठीक है तो उस list को मैंने यहापे as a parameter पास किया फिर एक मैंने empty dictionary बनाई डारेक्टर डिक नाम की फिर मैंने क्या किया इस movies list नाम की जो list है उस पर लूप चलाया तो अगर जैसे ही मैं इस पर लूप चलाता हो अगर हम इसे print करवा के भी देखें तो आप देख सकते हो कि output में क्या आएगा ठीक है हम one by one line प्रिंट करके देखते कि output में क्या आ रहा या फिर प्रिंट रिटन करते हैं ताकि एक हमें सही से दिखेगा return movie तो हमें first movie जो है वो दिखेगी यहां पर उसकी detail में जो जानकार हम यहां पर देख सकते है ठीक है जैसे मैं run कर रहा हूं और run करने के वाद आपको first movie की detail है यह पर दिख रही है ठीक है जो लिस्ट के अंदर ऐसे 250s movies की अलग-अलग dictionary है तो first movie की dictionary है ठीक है तो ऐसे एक एक dictionary है पर हमें मिलेगी इसके बाद मैंने और एक लूप चलाया है ठीक है और एक लूप इसलिए लगाया है कि हम अभी इस जो यहां पर जो dictionary मिल रही है यह इसके अंदर अगर आप देखो कि director नाम की की है डारेक्टर नाम की की के अंदर क्या है यह डारेक्टर की list है ठीक है तो मैंने क्या किया है कि for director in movie director मतलब movie जो यह जो dictionary आ रही है उसके अंदर के key को call किया डारेक्टर तो उसमें से मुझे list मिली उस list में से मैं एक एक डारेक्टर को निकाल जाओ जैसे अगर मैं इसमें अगर आपको दिखाओ प्रिंट करके तो एक एक डारेक्टर आपको यह आपर दिखेंगे ठीक है अगर मैं प्रिंट करूँ अगर मैं प्रिंट करूँ ठीक है डारेक्टर और रन करूँगा इस कोड को आपको आपको आउटपुट में डारेक्टर की स्पेलिंग चाथ कर लेका है वे इसलिए पैरंथीस की जरुए ठीक है? कि मैं रन करता हूँ जंदा आउप आजरूं पक्रिंग परिंग कर ला है जितने भी डारेक्टर्स है उसमेन व्सारे डारेक्टर्स की आपर लिस्ट आ चुकी है हमारे पास ठीक है ये ठीक है शो जो डारीक्टर्स की अभी हमें भी अरब रिस्ट मिलिती मतलब पूरे डारीक्टर्स के नाम मिलेते ठीक है one by one एक डारीक्टर वन्हें से despono रही है ifting है अब मैंने आगे क्या किया है अब आगे की for और इसके बाद मैंने कहा किया है एक Directors.Dick है हमारी EmptyDick ठीक है उसके अंदर उस Director को ऐसे Key Assign कर दिया और उसके Equals to Value में एक Empty Dictionary दे दी अगर आप इसको Print कराओगे पूरे Directors के Dig को तो आपको हर Director के आगे ठीक है एक Empty Dictionary दिखेगे हम इसे फिल्ट करके देखते है कि क्या आ रहा है ठीक है इसमें देखिए आप कि हर एक Director के नाम के आगे एक Empty Dictionary बन चुकी है ठीक है हाँ और एक चीज ही हाप पर मैंने की थी थोड़ी Implement की है हमने लास्ट वीडियो में देखा था कि हम क्या हो रहा है था कि हमारी जो Movie List आ रही थी वह एक JSON के फॉर्म में आ रही थी तो JSON के फॉर्म में आ रही थी इसलिए हमने क्या किया था उसे लोड करवा रहे थे तो मैंने कुछ changes की है वह changes है हमारे task form है ठीक है जहां से हमें फाइल रीड हो रही है अगर फाइल एक्जिस्ट होती है तो फाइल रीड होती है सो अब आगे यह देखिए यह तो इसका output हमने देख लिया अब आगे बढ़ते है कि अब हमने dictionary तो बना ली पर अगर हम सररल पर जाके देखेंगे तो हमने क्या किया अभी तक एक बड़ी dictionary बनाए जिसके अंदर director का नाम है और उसके अंदर एक dictionary है तो इसके लिए भी हमने कुछ लिखना होगा वो code है यह यहाँ पर ठीक है यह वाला code ठीक है तो हमने क्या किया इसमें जो movie list है उसके length तक हमने एक loop चलाया जितनी भी उसकी length होगी 250 movies है तो 250 उसकी length होगी So for director in director dick तो मैंने क्या किया यहाँ पर जो director dick है जो हमें output में यह जो मिल रहा है नीचे ठीक है यह पूरा director dick जो हमें अभी हमने बना लिया उसके उपर उसके अंदर के एक एक director को मैंने यहाँ पर लूप चलाया इस पूरे dictionary पर ठीक है तो एक डारेक्टर आएंगे जो यह डारेक्टर यह पर दिख रहा है और movie list का डारेक्टर movie list आय मतलब movie list के zero index का zero index पर क्या आएगा एक dictionary उस dictionary का जैसे i में zero आता है तो इधर zero हो गया तो movie list का zero index और मतलब dictionary के अंदर एक key है तो उस डारेक्टर पर हमने क्या करना है देखएगे चिक करेंगे कि ये ओले डारेक्टर जो एक list है तो उसमेंसे first director और रीक्टर आएगा रिशीकेश्य आएगा तो अगर ये रिशीकेश्य मुखरजी और इह यह वाला यह से जब रिशिकेश मुखर जाएगा अगर दोनों सेम रहे तो नीचे क्या होगा language in movie list जो zero index का language की जो list है उसकी एक एक language क्या होगी इस director के key में जो अंदर एक क्या है dictionary उस dictionary के अंदर जो language नाम की key बनेगी और equals to zero हो जाएगा ठीक है बहुत आसान है आप समझ गया होंगे मैं directly आपको यहां पर output दिखाता हूँ कि कैसे हमें दिख रहा है output कि हम फिर से print करते है डायरेक्टर डिक्स को ठीक है डायरेक्टर डिक्स को मैंने यहां पर प्रेंट करवा रहे हैं हम लोग जैसे run करता हूँ को ठीक है देखिए यहां पर हर डायरेक्टर ने कौन-कौन से फिल्म में काम किया उसके हिसाब से उसकी की और वैल्यू का पैर बन गया पर रिषिकेश मुगर जी ने हिंदी में काम किया था उसलिए जीरो इसलिए क्यूंकि हमने खुद ने यहां पर जीरो आसाइन कर दिया इसलिए तो जितने, Joseph ने मुवीत बनाई है, मनी, रत्न में, तमिल, हिंदी, इंगलीज, तेल गू, लिह माराथी, एसे आसामि, उर्दु, बंगाली, एसे मुवीES में PARAT uso मुवीजiform, मुवीये बनाई है, ठीक है, रगवन ने, ठीक है, तो यह सारी उसे है उसके languages के हिसाब से यहाँ पर आ रही है ठीक है अब आगे है ठीक है हर director को उसकी language हमने क्या कर दी असाइन कर दी ठीक है एक dictionary में है अब हम आगे वाला code देखते है कि आगे आले code में हमने क्या किया है कि आगे आगे अब हमने से सेम कोड लिखा है अगर आप उपर का code और निचे का code देखो तो सेम कोड है सिर्फ हमने क्या किया यह पर प्लस बन कर दिया है थाकि यह जो count है ठीक है जैसे count यह आएगा यह पर क्लस बन होता जाएगा ठीक है सो अभी हम इसका आउटपूर्ड देखते हैं कि आउटपूर्ड में हमें क्या मिल रहा है ठीक है जहां पर हमने 0 था तो सेम कोड है बस हमने यह पर प्लस 1 कर दिया अभी क्वेशन होगा कि हमने यह पर प्लस 1 क्यों नहीं किया यह सिफ समझाने के लिए था कि पहले हमारे डिक्शनरी इस तरीके से बनेगी फिर हमारे डिक्शनरी में यह प्लस 1 एड होते जाएगा ठीक है तो इसे सभी डायक्टर्स ने जितनी फिल्म बनाई है हर फिल्म का काउंट यह पर आ चुका है ठीक है तो थैंक यू फो वचिंग